नमस्कार किसान भाईयों मैं हूँ शिवम्याद आप सभी का स्वागत है लाइव टोड़े के इस खास काईकरम मेरा देश मेरा गाउ में जहां पर हम आपके लिए लेकर आते हैं खेती, किसानी, पशुपालन और तक्नीक से जुड़ी हुई महत्पूर बाते हैं तकि किसान अपनी फसनों और पश्यों को बखुबी ख्याल रख सके और उनसे बहतर लाब कमा सके काईकरम के आज के इस भाग में हम बात करेंगे अंडी की जी हाँ, अंडा, अंडा आज के वक्त में हर किसी की पसंद है कुछ लोग पॉल्टरी के अंडे खाना पसंद करते हैं और कुछ को देसी अंडा अच्छा लगता है कुछ लोगों का मानना है कि देसी अंडा जादा पोश्टिक होता है अगर आपको भी यही लगता है कि देसी मुर्गियों के अंडे जादा पोश्टिक होते हैं तो आप भी गलत साबित हो सकते हैं क्योंकि विशेशग्यों के अनुसार देशी अंडों के मुकाबले पोल्ट्री फार्म के अंडे जादा पोशर से भरपूर और हाईजेनिक होते हैं। ये रिपोर्ट देखें। देशी और फार्मों के अंडे खाना लोगों की अपनी पसंद है। लेकिन अगर गुर्वत्ता की बात की जाए तो पोल्ट्री फार्मों के अंडों का सेवन करना चाहिए। क्योंकि इन अंडों में भरपूर मात्रा में पोशर और हाईजेनिक होते हैं। ये विग्यानिक तरीके से त्यार किये जाते हैं। फामों में मुर्गियों को संतुरित अहार दिया जाता है साथ ही उनके रखरगाव से लेकर खान पान का पूरा ध्यान रखा जाता है आम तोर पर देसी मुर्गियों को बाहर खाने के लिए छोड़ दिया जाता है वो बचा खुचा खाती हैं और पानी भी कंदा पीती है जबकि форм में साफ पानी की वावस्ता होती है इसके अलावा देसी मुर्गियों को जहां पर रखा जाता है वही पर वो बीट करती है और वही पर अंडा देती है अंडे का छिलका काफी मुलायम होता है और धीरे धीरे वो सूखता है सूख कर शेल बन जाता है मुर्गियों की बीट में लाखों करोडों बैक्टिरिया होते हैं जो इस शेल में चले जाते हैं और वो खाने लाइक नहीं रहते अंडे का सेवन सेहत के लिए अच्छा होता है इसमें प्रोटीन, कैल्शियम, ओमेगा 3 फैटी एसेट परियाप्त मात्रा में पाया जाता है ये सबी पोशक तत्व शरीर के लिए बेहाज जरूरी होते हैं साथ ही अंडे में पाये जाने वाले विटामिन A से आँखों की रोशनी बढ़ती है लोग देसी अंडे को ज्यादा गुड़कारी समझते हैं इसलिए बाजार में इनकी कीमा साधरन अंडों की तुल्ला में काफी ज्यादा होती है मुर्गी के आकार के अनुसार अंडे की पौश्टिकता तै होती है देसी अंडे में कोई पौश्टिकता तो कम हो सकता है तो कोई ज्यादा लेकिन पॉल्ट्री की मुर्गियां साल में 305 से 310 अंडे देती हैं जबकि देसी मुर्गियां 150 से 200 अंडे देती हैं पोल्ट्री की मुर्गियों का जो वजन होता है उसके आधार पर उनको खुराक दी जाती है जो संतुलित होती है देशी मुर्गियों का आहर निश्यत नहीं होता पोल्ट्री फेडरेशन ओफ इंडिया के कारेकारी सदस्ते शबीर एहमत खान बताते हैं कि पोल्ट्री फार्मों में मुर्गियों को भरपूर मात्रा में प्रोटीन, कैल्शियम और मिनिरल्स दिया जाता है जो हमारे शरीर के लिए भी आविशक है बड़े बड़े फार्मों में बायो सिक्योर्टी के जरिये पक्षियों को सुरक्षित रखा जाता है ताकि उनको कोई बिमारी ना हो वहीं गाव और महलों में पाली मुर्गिया गंदा पानी और बचा कुचा खा करी रहती है तो अंडे में भी उसी प्रकार की पॉश्टिक्ता रहती है जो अंडा जादा बड़ा होता है उसमें ज्यादा मात्रा में पोशड होता है जो अंडा छोटा होता है उसमें कम पोशड होता है फार्मों में वैज्ञानिक तरीके से मुर्गियों को पाला जाता है मुर्गियों को अगर संतुलित आहार नहीं दिया गया तो ना उनका अंडा बड़ा होगा और ना उस अंडे के अंदर पोशक तत होगे देशी मुर्गियों के अंडे ज्यादा तर छोटे होते हैं लेकिन अगर उन्हें भी संतुलित आहर मिले तो वो भी बड़े हो सकते हैं तो चलिए अब हम बात करते हैं अंडू के सीवन्स से होने वाले फाइदों के बारे में। अभी पॉस्टिक चत्वों के फाइदे किसी एक ही चीज़ से प्राप्त करना चाहते हैं तो आपके लिए अंडा एक बहतरीन विकल्प हो सकता है। कुछ लोग सिर्फ देसी अंडे की खाते हैं अंडे के कई फायदे हैं। अंड़ खाने के फायदे जानकर आप भी कहेंगे संडे हो या मंडे, रोज खा हो अंड़े। अंडा आपकी आँखों की रोश्णी बढ़ाता है बालू और तुचा के लिए गुड़कारी माना जाता है अंडा अंडा खाने से आपके शरीर को भरपूर एनरजी मिलती है कहते हैं कि गर्मियों में अंडा खाना सेहत के लिए अच्छा नहीं होता क्योंकि ये गर्मी को और जादा बढ़ा देता है वैसे ये पूरी तरह से आप पर निर्भर करता है कि आप कितनी मात्रा में इसको खाते हैं किसी भी चीज की अधिकता अच्छी नहीं होती रोजाना एक या दो अंडे का सेवन करना सेहत के लिए तचा के लिए बालों के लिए बहुत अच्छा है तो भूल जाए कि अंडे से होने वाली गर्मी और पिंपल्स की समस्य आपको परिशान करेगी आप नियमित अंडा खा सकते हैं लेकिन आपकी खुराक संतलित होनी चाहिए लोग ऐसा मानते हैं कि अंडा मोटापे को दावत देता है उनके लिए ये जाना बहुत ही जरूरी है कि सुबा के वक्त नाश्टे में सिर्फ दो अंडे खाने से सारे जरूरी न्यूट्रेट्स की पूर्ती हो जाती है इसके बाद अगर चाहें तो दुपैर के खाने और डिनर में कुछ हलका भी खाया जा सकता है साथ ही ओवर इटिंग से भी बचा जा सकता है अंडे में पाए जाने वाला कोलीन न्यूट्रेट दिमाग के विकास के लिए फाइदे मन होता है इसे ब्रेन एक्टिव रहता है और यादाश लंबे समय तक अच्छी रहती है गर्भवती महिलाओं को खास तोर पर अंडे का सेवन करना चाहिए क्योंकि ये गर्भ में पल रहे बच्चे के विकास में मददगार है तो किसान भायों ये तो थी अंडों से होने वाले फाइदों की बात अगर आपको भी कोई समस्या है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं हम अपने एक्सपर्ट के जरिया आपकी समस्याओं को दूर करने की कोशिश करेंगे आप अपना बहुमूल सुझाओ भी हमें दे सकते हैं हमारा टोल फ्री नंबर है 1800121-0199 तुछली काईकरम के इस भाग में हम बात करने जा रहे हैं गाय और भैसों की किसान भाईयों गर्मियों का मौसम शुरू हो गया है इस मौसम में ज्यादा तर परशुपालक परशुओं के खानपान पर ज्यादा ध्यान नहीं देते जिससे कि दूद का उत्पादन घट जाता है इसलिए हर मौसम में पशुओं की विशेश देखपाल बहुत जरूरी है अगर आप भी समस्या का सामना कर रहे हैं तो काईकरम का ये भाग आपके लिए बहुत एहम है ये रिपोर्ट देखे पशुची कि सक बताते हैं कि पशुओं को दिन में तीन से चार बार पानी पिलाएं और हर बार ताजा पानी पिलाएं सुबह और शाम नहलाना जरूरी है गर्मियों में पशुओं का दूद घट जाता है इसलिए इनके खान पान का विशेश द्यान दे खाने के रूप में इन्हें हरा चारा और मिनरल मिक्शर दे इससे पशुओं का दूद उतपादन नहीं घटेगा इस मौसम में पशुओं को गला घोट बिमारी का टीका लगवाले ये टीका नजदीकी पशुची के साले में दो रुपे के मामुली शुलक पर लगता है गर्मी के मौसम में हवा के गर्म थपेड़े और बड़े हुए तापमान से पशुओं में लू लगने का खत्रा बढ़ जाता है ज्यादा समय तक धूप में रहने पर पशुओं को संस्टोक चैसी बीमारी हो सकती है इसलिए उन्हें किसी हवादार या छायादार जगा पर बांदे इस मौसम में पशुओं के नवजात बच्चों की भी देखपाल जरूर करें अगर पशुपालक उनका ढग से खयाल नहीं रखता है तो उसको आगे काफी परिशानी का सामना करना पड़ेगा तो चलिए अब हम आपको बताते हैं कि आप गर्मियों में कैसे अपने पशुओं और पशुओं के नवजात बच्चों का खयाल रख सकते हैं इन बातों का रखे ध्यान दूप और लू से नवजात पशुओं को बचाने के लिए पशुओं आवास के सामने खस या जूट के बोरे का परदा लगा देना चाहिए नवजात बच्चे के जन्मे के तुरंट बाद उसकी नाक और मूझ से सारा म्यूकस बहार निकाल देना चाहिए अगर बच्चे को सांस लेने में ज़्यादा दिक्कत हो तो उसे मूझ से मूझ लगा कर सांस देने की प्रक्रिया अपनाना चाहिए नवजात बच्चडे का नाभी उपचार करने के लिए उसकी नाभी नाल को शरीर से आधा इंच छोड़ कर साफ धागे से कस कर बांद देना चाहिए नवजात बच्चडे को जन्मे के आदे घंटे के अंदर खीस पिलाना बेहर ज़रूरी होता है अब हम आपको गाय और भैस के वजन के संबन्द में एक ऐसी बात बताने जा रहे हैं जो आपको शाहिद कोई टोना टोटका लगे मगर ये कोई टोना टोटका नहीं बलकी बाकायदा वेग्यानिक सत्य हैं कि अगर दूद देने वाली गाय भैसों के चारे में लहसुन मिला दिया जाए तो वो कम मात्रा में मिठेन गैस वादावरण में छोड़ेंगे और इसे वो दूद भी जादा देंगी जिसे दूद उतपादन भी बढ़ेगा लंदन से प्रकाशित समाचारपत डेली टाइम्स में हाली में प्रकाशित एक रिपोर्ट में कहा गया है कि दूद देने वाली गाय भैसों को लहसुन या जई यानि ओट खिलाने से ग्लोबल बॉमिंग को कम करने में मदद मिल सकती है प्रियोग शाला में किये गए सफल परिक्ष्रों के बाद अब प्रियोग के तौर पर सीमित संख्या में किसानों को अपने इस दुधारू पश्यों के आहार में खास्तोर पर लहसुन और जई मिलाकर देने की सलह दी जा रही है जब वातावरन का तापमान 42 से 48 डिग्री सेल्सेस तक पहुच जाता है और गर्म लूग के थपेड़े चलने लगते हैं तो पशुद दबाब की इस्थिती में आ जाते हैं इस दबाब की इस्थिका पशुओं की पाचन प्रडाली और दूद उत्पादन शम्ता पर उल्टा प्रभाब पड़ता है इस मौसम में नवजात पशुओं की देखभाल में अपनाई कई थोड़ी सीबी असाबधानी उनकी भविश्य की शरीरिक व्रद्धी स्वास्ते रोगप्रती रोधी शम्ता और उत्पादन शम्ता पर इस्थाई कुप्रभाब डाल सकती है गर्मी में पशुओं में चारा खाने की मात्रा में 10 से 30 प्रतिशत और दूद उत्पादन शम्ता में 10 प्रतिशत तक की कमी आ सकती है गर्मी के मौसम में दुध उत्पादन और पशु की शारिदिक शम्ता बनाये रखने की दिस्टी से पशु आहार का भी महत्वपूर्ण योगदान है तो चलिए अब हम आपको बताते हैं कि कैसे आप गर्मियों में पशु के आहार में कुछ मामूली बदलाब कर अच्छा दुध उत्पादन कर सकते हैं गर्मी में पशुपालन और पशु आहार गर्मी में पशुपालन करते समय पशुओं को हरे चारे की अधिक मात्रा उपलब्द कराना चाहिए गर्मी के दिनों में पशुओं के चारे में एमीनो पावर और ग्रोबी प्लेक्स मिला कर देना लाबधाय खुराता है गर्मियों में पशो को हराचारा देने पर पशो में पानी की कमी नहीं होती है इस मौसम में पशो को भूग कम लगती है और प्यास अधिक इसलिए पशो को परियाप्त मात्रा में दिन में कम से कम तीन से चार बार पानी पिलाना चाहिए जिससे शरीर के तापकरम को नियंत्रिट करने में मदद मिलती है इसके अलावा पशु को पानी में थोड़ी मात्रा में नमक और आटा मिला कर पानी पिलाना चाहिए गर्मियों में कई बार पशु लू की चपेट में आ जाते हैं तो चलिए अब हम जान लेते हैं कि पशु में लू के लक्षन को हम किस प्रकार पहचान सकते हैं और साथ साथ हम आपको लू से बचाने के उपचार के बारे में भी जानकारी देंगे गर्मी में पशु पालन और पशु आहार देरी को इस प्रकार बनाये कि सभी जानवर के लिए उचित इस्तान हो ताकि हवा को आने जाने के लिए जगह मिले पशु को प्रति दिन एक से दो बाट थंडे पानी से नहलाना चाहिए पशु के लिए पानी की उचित विवस्था होनी चाहिए मवेशु को गर्मी से बचाने के लिए पश्चुपालक उनके आवास में पंखे, कूलर और फवारा सिस्टम लगा सकते हैं दिन के समय में उन्हें अंदर बांद कर रखे लोग की चपेट में आने पर पश्चु को तुरंद चिकिस्सा को दिखाए पश्चु को इलेक्टरॉल एनर्जी देनी चाहिए तो किसान भायों ये तो थी गर्मियों में पश्चु सुरक्षा से जुड़ी हुई जानकारी अगर आपको भी कोई समस्या है तो आप हमसे संपर्ग कर सकते हैं हम एक्सपर्ट के जरीए आपके समस्याओं को दूर करने की कुशिश करेंगे साथ ही आप अपना बहुमूल सुजाओ भी हमें बेज सकते हमारा टोल फी नंबर है काट शुन शुन एक दो एक शुन एक नो नो को किसान भाईयों आपकी सहिता के लिए लाइफ टुडे की ओर से चलाइ जा रहे कारिकरम मेरा देश मेरा गाउं में अब तक हमने आपको कई सारी फसलों फलों और फूलों की खेती के बारे में बताया है और खेती किसानी से जुड़ी हुई समस्याओं को दूर करने की भी कोशिश की है अपने help line number के जरीए ये help line number बिलकुल निशुल्ख है जिस पर हमें किसानों की ओर से सरहना तो मिली ही है साथ ही उन्होंने खेती में आने वाली समस्याओं के निदान के लिए भी हमसे संपर्किया है और कई किसान भाईयों के सवालों का हमने अपने experts के जरीए समधान भी किया है कुछ ऐसे ही सवाल आज हम आपके सामने रखने जा रहे हैं ये वो सवाल हैं जिसे किसान भाईयों ने हमसे पूचा है और उसका जवाब जानने की कुशिश की है मद्द प्रदेश के रहने वाले किसान भाई अर्विन ने हमारे टोलफी नंबर पर हमसे संपर्क किया और अपनी समस्या रखी उनका सवाल है आपका सवाल गन्य की फसल में खाद प्रबंदन के बारे में जानकारी चाहिए हमारा जवाब अर्विन जी गन्य की बॉई से पहरे प्रती एकर सुपरफॉसफेट 150 किलो म्यूरिट और फोटाश 50 किलो की मात्रा देनी चाहिए यूरिय 25 किलो और रीजेंट 10 किलो को लेकर खेत में डाले गन्य की बॉई से 45 दिन बाद यूरिय 100 किलो प्रती एकर की मात्रा को दो से तीन बार में सिचाई के समय देना चाहिए गन्या बॉई से 80 दिन बाद 100 किलो यूरिय उपपरोक्त अनुसार बाट बाट कर डाले गन्या बॉई से 120 दिन बाद मिट्टी चड़ादे समय सुपरफासपेट 150 किलो पुटाश 50 किलो और 50 किलो यूरिय देना लाबदायक होता है मिट्टी में नैट्रोजन की मात्रा बनी रहे इसके लिए एजोट्रोबैक्टर और 4 किलो पी एसबी का प्रयोग गोबर खाद में मिलाकर दूसरी जिचाई के समय करें अर्विन जी हम उम्मीद करते हैं कि आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा अब आईए बात करते हैं आज के दूसरे सवाल की उत्तरपदेश की रहने वाले किसान भाई हुसैन अली ने हमारे टोलफी नंबर पर हमसे संपर किया उन्होंने हमसे जानना चाहा आपका सवाल इस अब गोल की खेती के बारे में जानकारी चाहिए हमारा जवाब हुसैन जी इसके लिए सर्द और शुष के जलवाईयों उप्युक्त रहती है बीजों के अच्छे अंकुरण के लिए 20-25 डिग्री सेल्सियस के मद्दे का ताप मान और मिट्टी का पी एच मान सास से आर्ट सर्वत्तम होता है चिटक कर बाई करने से 4-5 किलोग्राम प्रति हक्टेर बीज की आवशकता होती है इसके बाई के लिए नवंबर का पहला सप्ता उत्तम होता है इसके फसल की अधिक पैदावार लेने के लिए 15-20 टन सड़ी हुई गोबर की खात को आखरी जुताई के समय खेट में मिलाए इस फसल को 30 किलोग्राम नाइट्रोजन और 20 किलोग्राम फास्फोरस प्रति हक्टेर आवशकता होती है आपको भी आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा अब आईए बात करते हैं आज के तीसरे सवाल की बिहार के रहने वाली किसान राजू ने हमारे टोलफी नंबर 18-001-0199 पर हमसे संपर किया और हमसे जानना चाहा आपका सवाल मचली पालन की जनकारी किस सरकारी दफ्तर से मिलेगी हमारा जवाब मंदल के मंदली उपने देशक मतस्य कारेले से भी संपर कर जानकारी प्राप्त की जा सकती है राजुजी यकिनन आपको भी आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा तो किसान भाईयों ये तो थी आज की वो समस्याएं और उनके समाधान जो आपने हम से पूछे हैं हम आशा करते हैं कि आप हमारे और हमारे एक्सपर्ट्स के द्वारा दिये गए समाधान से संतुष्ट होंगे और आगे भी खेती किसानी से जुड़ी हुई तमाम समस्याओं के लिए हमारे टोल फी नंबर एक आट शून शून एक दो एक शून एक नौनों पर समपर करते रहेंगे और अपने बहमूल सोजाओं हमें देते रहेंगे आज के स्काइकरम में किसान भाईयों फिराल के लिए बसे अतना ही खेती किसानी से जुड़ी कुछ और जानकारियों के साथ हम आप से दोबारा रूबरू होंगे तब दक के लिए नमस्कार झाल